गुड मॉर्निंग बच्चों, हमारा चैप्टर प्राचीन भारतीय शिक्षा में वैदिक शिक्षा। इंटर क्लास की एजुकेशन का जो चैप्टर हमारा है, ये चैप्टर आज हम कंटिन्यू करेंगे। बच्चों, अभी तक जो हमने पढ़ा, उसके आगे आज हम पढ़ेंगे प्राचीन कालीन कालीन भारतीय शिक्षा व्यवस्था। मतलब कि प्राचीन काल में बच्चों, जो भारतीय शिक्षा व्यवस्था थी, वो किस प्रकार की से थी और किनको किनको दी जाती थी। इसके अंतर्गत बच्चों जो ये शिक्षा में किस किस स्तर पे होती थी और यह स्तर की शिक्षा संचालन, परिचालन किस प्रकार से किया जाता था। वहीं दूसरी ओर बच्चों, शिक्षा के विभिन्न प्रकार या रूपों को भी की भी जानकारी प्राप्त की जाती है। अर्थात बालिका शिक्षा व सैन्य शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा आदि के विवरण को, विवरण भी प्राप्त किया जाता है। बच्चों, इसके अंतर्गत प्राचीन तथा वैदिक शिक्षा जो व्यवस्था का कोई निश्चित विवरण प्राप्त नहीं होता है। प्राचीन काल का बच्चों, ये जो विवरण है, वो हमें किसी प्रकार से भी प्राप्त नहीं है। अनुमानतः हम अनुमान लगाते हैं कि उस काल में शिक्षा संस्था की व्यवस्थित स्थापना नहीं हुई थी। कालांतर में ही शिक्षा को व्यवस्थित रूप दिया गया है। इनके अनुसार बच्चों, डॉक्टर अल्तेकर के कथनों के अनुसार प्राचीन भारत में संभवतः 400 ईसा पूर्व से पहले प्राथमिक शिक्षा की कोई व्यवस्था नहीं थी। उस समय तक बालक का परिवार ही उसकी शिक्षा का केंद्र होता था। उसके पश्चात कुछ ब्राह्मणों ने व्यवस्थित व्यक्तिगत रूप से शिक्षा देने का कार्य प्रारंभ किया। बच्चों, ये अल्तेकर के अनुसार ये कथन है। इस प्रकार कालांतर में जो प्राचीन शिक्षा व्यवस्था विकसित हुई, उसे मुख्य रूप से दो स्तर थे। इस स्तर में क्रमशः प्राथमिक शिक्षा तथा उच्च शिक्षा। बच्चों, ये दो भागों में डिवाइड की गई। प्राथमिक शिक्षा में बच्चों को शिक्षा दी जाती थी तथा उच्च शिक्षा की व्यवस्था थी। इस रूप में जाना जाता है कि सामान्य शिक्षा व्यवस्था के अतिरिक्त प्राचीन काल में भारत के में शिक्षा के अन्य रूप भी प्रचलित थे, अर्थात विभिन्न क्षेत्रों में संबंधित शिक्षा की व्यवस्था उपलब्ध थी। इस प्रकार शिक्षा क्षेत्र में स्त्री शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा के अंतर्गत मुख्य रूप से सैन्य शिक्षा, चिकित्सा शास्त्र की शिक्षा तथा वाणिज्य शिक्षा की व्यवस्था उस समय पे थी।
प्राचीन भारतीय शिक्षा व्यवस्था के संदर्भ में शिक्षा व्यवस्था के विभिन्न स्वरूप का सामान्य विवरण निम्न प्रकार से है। प्राचीन कालीन प्राथमिक शिक्षा। प्राचीन काल में भारतीय शिक्षा प्रणाली में ब्राह्मणों को विशेष अधिकार प्राप्त थे, परंतु उल्लेखनीय बात यह है कि प्राथमिक शिक्षा ब्राह्मणों के एकाधिकार व आधिपत्य से मुक्त थी। केवल उन पे ये ये नहीं किया जाता था कि ब्राह्मण ही जिस तरह से वो चाहेंगे उसी के अकॉर्डिंग करेंगे, ऐसा नहीं था। यही कारण था प्राचीन शिक्षा भारत प्राचीन भारतीय धर्म ग्रंथों में तत्कालीन प्राथमिक शिक्षा का कोई विशेष विवरण उपलब्ध नहीं है। इनके अनुसार संतोष कुमार दास के निम्न शब्दों से हम यह कह सकते हैं कि उनके अनुसार ये शब्द हैं कि ब्राह्मणों के पास उस शिक्षा के, की उपेक्षा करने के कारण थे जो उनके हाथ में नहीं थी। भल भले ही बाद में धर्म ग्रंथों के में प्राथमिक शिक्षा का समुचित उल्लेख नहीं है, परंतु ऋग्वेद में जहाँ तहाँ प्राथमिक शिक्षा व्यवस्था का संक्षिप्त परिचय अवश्य उपलब्ध है। इन्हीं संकेत के आधार पर प्राचीन कालीन प्राथमिक शिक्षा व्यवस्था का विभिन्न निम्न प्रकार से प्रस्तुत किया गया है। बच्चों इसी के अंतर्गत जो प्राथमिक शिक्षा थी वह बाल्यावस्था से प्रारंभ की जाती थी। डॉक्टर वेद मित्र के अनुसार यह जब बालक पाँच वर्ष का होता था तथा विद्या आरंभ संस्कार संपन्न किया जाता था, यह संस्कार समाज में सभी वर्गों के बालकों के लिए आवश्यक था। इस आधार पर कहा जा सकता है कि उस काल में समाज के सभी वर्गों को प्राथमिक शिक्षा का विधान था, प्राप्त करने का विधान था। समाज का कोई भी वर्ग प्राथमिक शिक्षा के अधिकार से वंचित नहीं था। डॉक्टर अल्तेकर के अनुसार यह लगभग ग्यारह वर्ष की आयु तक के बालक को प्रारंभिक शिक्षा ग्रहण कर ग्रहण कराई जाती थी। कुछ विद्वानों ने स्पष्ट किया है कि प्राथमिक शिक्षा स्तर प्रारंभ में बालकों को कुछ आवश्यक वैदिक मंत्रों का उच्चारण सिखाया जाता था। बालक उन्हें निरंतर अभ्यास किया करते थे, कंठस्थ किया जा करते थे। इसके उपरांत बालकों को लिखना तथा पढ़ना सिखाया जाता था। भाषा का प्रारंभिक ज्ञान को प्राप्त करने के उपरांत उपरांत ही साहित्य तथा व्याकरण की से परिचित कराया जाता था। यह सब कुछ प्राथमिक शिक्षा का पाठ्यक्रम था। बच्चों, इसके आगे हम करेंगे प्राचीन कालीन उच्च शिक्षा व्यवस्था कैसी थी, ये हम कल करेंगे। Thank you बच्चों।